हेलो नमस्कार दोस्तों, हमारी आज की कहानी संत श्री सूरदास जी की है। कहानी शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। भारतीय वांग्मय के अमर ग्रंथ सूरसागर के रचयिता श्री सूरदास जी का जन्म दिल्ली के निकट सीही ग्राम में विक्रम संवत 1535 की वैशाख शुक्ल पंचमी विक्रम संवत को हुआ था। इनकी प्रतिभा अत्यंत प्रखर थी। बचपन से ही ये काव्य और संगीत में अत्यंत निपुण थे। चौरासी वैष्णवों की वार्ता के अनुसार ये सारस्वत ब्राह्मण थे। इनके पिता का नाम रामदास था। पुष्टि संप्रदायाचार्य महाप्रभु वल्लभाचार्य विक्रम संवत 1560 में अपनी व्रज यात्रा के समय मथुरा में निवास कर रहे थे। वहीं सूरदास जी ने उनसे दीक्षा प्राप्त की। आचार्य के इष्ट देव श्रीनाथ जी के प्रति इनका अपूर्व श्रद्धा भक्ति थी। आचार्य की कृपा से ये श्रीनाथ जी के प्रधान कीर्तनकार नियुक्त हुए। प्रतिदिन श्रीनाथ जी के दर्शन करके उन्हें नए नए पद सुनाने में उन्हें बड़ा सुख मिलता था। श्री राधा कृष्ण के अनन्य अनुरागी श्री सूरदास जी बड़े ही प्रेमी और त्यागी भक्त थे। इनकी मानस पूजा सिद्ध थी। श्री कृष्ण लीलाओं का सरस और सुंदर वर्णन करने में ये अद्वितीय थे। गुरु की आज्ञा से इन्होंने श्री भागवत कथा का पदों में प्रणयन किया। इनके द्वारा प्रणीत सूरसागर में श्रीमद् भागवत के दसम स्कंद की कथा का अत्यंत सरस तथा मार्मिक चित्रण है। उसमें सवा लाख पद बताए जाते हैं। यद्यपि इस समय उतने पद नहीं मिलते हैं। एक बार श्री सूरदास जी एक कुएँ में गिर गए और छह दिन तक उसमें पड़े रहे। सातवें दिन भगवान श्री कृष्ण ने प्रकट होकर इन्हें दृष्टि प्रदान की। इन्होंने भगवान श्री कृष्ण के रूप माधुर्य का खूब पान किया। इन्होंने भगवान श्री कृष्ण से यह वर मांगा कि मैंने जिन नेत्रों से आपके दर्शन किए हैं, उस नेत्र से इस संसार के किसी भी व्यक्ति या वस्तु का दर्शन न करूं। इसलिए ये कुएँ से निकलने के बाद पुनः फिर से अंधे हो गए। कहते हैं इनके साथ बराबर एक लेखक रहा करता था। इनके मुंह से जो भजन लिखता निकलता उन्हें वह लिखा करता था। कई बार लेखक के नहीं रहने पर इन्होंने भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं इनके लेखन का कार्य किया। एक बार संगीत सम्राट तानसेन बादशाह अकबर के के सामने सूरदास का एक अत्यंत सरस और भक्तिपूर्ण पद गा रहे थे। बादशाह उस पद की सरसता पर मुग्ध हो गए और उन्होंने सूरदास से स्वयं मिलने की इच्छा प्रकट की। वे तानसेन के साथ सूरदास जी से मिलने गए। उनके अनुनय विनय से प्रसन्न होकर सूरदास जी ने एक पद गाया, जिसका अभिप्राय था कि हे मन, तुम माधव से प्रेम करो, संसार की नश्वरता में क्या रखा है। बादशाह उनकी अनुपम भक्ति से अत्यंत प्रभावित हुआ। श्री सूरदास जी की उपासना सख्य भाव की थी, यहाँ तक कि ये उद्धव के अवतार कहे जाते हैं। विक्रम संवत 1620 के लगभग विट्ठलनाथ जी के सामने परसोली ग्राम में ये श्री राधा कृष्ण की अखंड रास में सदा के लिए लीन हो गए। इनके पद बड़े ही अनूठे हैं। उनमें डूबने से आत्मा को वास्तविक सुख, शांति और तृप्ति मिलती है। श्रृंगार और वात्सल्य के जैसा वर्णन श्री सूरदास जी की रचनाओं में मिलता है, वैसा अन्यत्र दुर्लभ है। इस कहानी को पूरा सुनने के लिए धन्यवाद। इस तरह की और भी धार्मिक और पौराणिक कहानियों को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।